Hey everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चना दाल पुलाव की रेसिपी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और बहुत इजी है इसको बनाना और बहुत ही कम मसालों में ये बनकर रेडी हो जाते हैं। तो चलिए फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने ली है यहाँ पे एक कप चने की दाल और ये लगभग हंड्रेड ग्राम है और इसे मैंने दो से तीन बार अच्छे से पानी से वॉश करके इसे दो घंटे के लिए पानी में सोक कर लिया है। तो फिर मैंने लिए हैं एक कप बासमती राइस, ये लगभग 300 ग्राम है और इसे मैंने ग्लास से मेज़र किया है तो ये एक ग्लास राइस है और इसे भी मैंने दो से तीन बार अच्छे से पानी से वॉश करके इसे 30 मिनट के लिए पानी में सोक कर लिया है। और फिर मैंने ली है एक मीडियम साइज़ की अनियन और इसे मैंने ऐसे स्लाइसेस में लंबा लंबा कट कर लिया है। और फिर मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ के टमाटोज़, इसे मैंने ऐसे फाइनली चॉप कर लिया है और चार मैंने यहाँ पे ग्रीन चिलीज़ ली है, इसको मैंने ऐसे बीच में से स्लिट कर लिया है और तीन मैंने ली है सूखी हुई लाल मिर्च। और कुछ यहाँ पे मैंने खड़े मसाले लिए हैं, तो मैंने लिया है वन टीस्पून साबुत ज़ीरा, तीन मैंने यहाँ पे ली है हरी इलायची और तीन स्टिक मैंने लिए हैं दालचीनी के और तीन से चार मैंने यहाँ पे लौंग ली है और छः से सात काली मिर्च और दो मैंने यहाँ पे तेज़पत्ता लिया है। और साथ ही हम लेंगे वन टीस्पून भरकर जिंजर और गार्लिक का पेस्ट और वन टीस्पून मैंने यहाँ पे लिया है सौंफ का पाउडर। इसे ऐड करने से पुलाव में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। और साथ ही हमने लिया है यहाँ पे वन टीस्पून सॉल्ट। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं। तो अब मैंने लिया है एक पैन और पैन में मैंने ऐड कर लिया है one and half serving spoon oil. आप चाहें तो इसे प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं। और ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे और सभी खड़े मसालों को हम इसमें ऐड कर लेंगे और कुछ देर के लिए इसे ऐसे सौते कर लेंगे और ज़ीरे को क्रैकल होने देंगे। तो ज़ीरा हमारा क्रैकल हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे अनियन और अनियन को डालने के बाद हम इसे ऐसे फ्राई कर लेंगे। कुछ देर के लिए हम इसे ऐसे फ्राई करेंगे जब तक हमारी जो प्याज है वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो गोल्डन ब्राउन होने तक हम अनियन को फ्राई कर लेंगे और आप देख सकते हैं कि अनियन हमारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो थोड़ी सी अनियन हम इसमें से बाहर निकाल लेंगे, ये बाद में गार्निश के काम आएगी और बाकी सभी अनियन को हम पैन में ही रहने देंगे। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे ग्रीन चिलीज़ और साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे सूखी हुई लाल मिर्च और इसको ऐड करने के बाद भी हम इसे कुछ देर के लिए ऐसे सोते कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर लेंगे वन टीस्पून जिंजर और गार्लिक का पेस्ट और जिंजर और गार्लिक का पेस्ट डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से ऐसे भून लेंगे ताकि जिंजर और गार्लिक का जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे चने की दाल और चने की दाल को ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे हाफ कप पानी और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे सॉल्ट। तो सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर सकते हैं और इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे।
तो अब हम पैन को कवर करेंगे और कवर करके इसे पाँच से छः मिनट के लिए हम इसे मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेंगे ताकि हमारी दाल जो है वो थोड़ी सी टेंडर हो जाए। तो पाँच से छः मिनट दाल को पकते हुए हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि दाल में से पानी भी ड्राई हो चुका है और ये अच्छे से कुक भी हो गई है और ये थोड़ी सी टेंडर हो गई है और फिफ्टी परसेंट तक ये कुक हो चुकी है। आप देख सकते हैं ये सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे टमाटर और साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे सौंफ पाउडर। तो सौंफ का पाउडर ऐड करने से पुलाव में बहुत ही अच्छी सी खुशबू आती है और बिल्कुल बिरयानी स्टाइल में आपका पुलाव बनकर रेडी होता है। तो आप इस सौंफ के पाउडर को ज़रूर ऐड करें। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे राइस। तो राइस को मैंने पैन में ऐड कर लिया है और साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे पानी। तो मैंने यहाँ पे दो ग्लास पानी इसमें ऐड किया है। एक ग्लास राइस और हाफ कप दाल में मैंने यहाँ पर दो ग्लास पानी को ऐड किया है। अगर आपको पानी थोड़ा कम लगे तो थोड़ा सा पानी आप इसमें और ऐड कर सकते हैं। तो इस पॉइंट पे आप इसमें सॉल्ट को चेक कर सकते हैं। अगर आपको सॉल्ट थोड़ा कम लग रहा है तो आप सॉल्ट इसमें ऐड कर सकते हैं। मुझे थोड़ा सा सॉल्ट इसमें कम लग रहा था तो मैंने हाफ टी स्पून सॉल्ट इसमें और ऐड किया है। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब हम पैन के, पैन को कवर कर लेंगे और इसे 10 से 12 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर कुक कर लेंगे। तो 10 से 12 मिनट चावलों को पकते हुए हो गया है और आप देख सकते हैं कि चावल हमारे कुक हो चुके हैं, इसमें से पानी भी ड्राई हो चुका है। चावल हमारे अच्छे से टेंडर हो गए हैं लेकिन अभी ये सॉफ्ट नहीं हुए हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो हमें इसे दम पे लगाना है। तो गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे और इसके ऊपर ऐसे एक कपड़ा या फिर कोई छोटा टावल आप रख सकते हैं और इसको कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर आप इसे दम पे लगा लें। और आप देख सकते हैं कि पाँच से सात मिनट के बाद हमारे चावल बिल्कुल बनकर रेडी हो चुके हैं। और आप देख सकते हैं कि राइस हमारे बिल्कुल खिले खिले बने हैं। तो अब हम इसको गार्निश कर लेंगे फ्राइड अनियन के साथ, जो कि देखने में भी बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो पुलाव हमारा बनकर रेडी हो चुका है और बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही टेस्टी चना पुलाव बनकर रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे एक सर्विंग प्लेट में सर्व कर लेंगे।
तो आप देख सकते हैं कि चना दाल पुलाव को बनाना कितना आसान है, बहुत आसानी से और बहुत ही कम मसालों में ये बनकर रेडी हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही अच्छा हमारा चना दाल पुलाव बनकर रेडी हुआ है। तो आप इसे एक बार घर में ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा। और गर्मियों के लिए तो ये बहुत ही बेहतरीन रेसिपी है। तो जब भी आपका कुछ हल्का फुल्का खाने का मन करे तो आप इसे लंच या फिर डिनर में बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और बहुत ही झटपट सी बनने वाली ये रेसिपी है। तो मैंने इसे सर्व किया है रायते के साथ। आप किसी भी तरह की चटनी या फिर सैलड के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। I hope कि आपको ये चना दाल पुलाव की रेसिपी पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को वन टाइम सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching this video. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।